हेलो दोस्तो वेल्कम बेक टू जगुदाती चैस जोन आज आपके लिए बहुत पढ़िया नई ओपनिंग बुड़ा पेस्ट में कितने सारे ट्रैप है बुड़ा पेस्ट नाम सबने सुना होगा आज आपको बहुत ही जबर्जस्ट ओपनिंग के बार में बताऊंगा तो ध्यान से देखे पूरा वीडियो देखे एक भी मुझ मत करती किजिए हरे क्वेरियेशन ध्यान से सीख लीजिए डी फोर नाइट एप सिक्स सीफोर एफाइव यह है बुड़ा पेस्ट ओपनिंग जिसमें ब्लैक चैलेंज करता है पहले से पॉर्ण सेक्रिपाइव वाइट टेक्स करता है डी टेक्स एफाइव द्यान से देखे हरेक मुझ यहाँ पे ब्लैक का बेस्ट रिप्लाई है नाइट जीपोर और यहाँ से सुरू होता है पॉर्ण सपोर्ट करने का चांज मतलब वाइट चाहता है कि जो ब्लैक ने पॉर्ण दिया है सेक्रिपाइस में वह मैं वापस नहीं दूँगा और एंड गेम तक उसको प्लस रहके मैं गेम जीत लूँगा तो यहाँ पे वाइट ट्राइ करता है अगर सुरूज करके आप ब्लैक से कैसे विंभीन हो सकते हूं तो कि कुइन कुद दीफाइ के बारे में पहले देख थे हैं उसके बाद में दिखंगा कुइन डीफॉड दूसरा ने हमारा तो यहाँ पे हम कुधी पहले चेक करते हैं क्भीब सी ब्लैक को क्या करना है नाइट C6 अगेंड अटेक और डिस पॉंड नाइट C6 अब नाइट टेक्स इफाई की ठ्रेट है वाइट ट्राइ करेगा सेव करने के लिए एफ फोर और यहां पे नाइट B4 नाइट B4 के बाद क्वीन पे अटेक है फोर की ठ्रेट भी है तो अब्जिस्ति क्वीन के पास बेस जगा है क्वीन E4 जो C2 को भी सपोर्ट करता है तो क्वीन E4 के बाद यहां पे बेस्ट रिप्लाई होगा बिशब C5 डाइरेक अटेक ओन F2 नाइट F2 से फोर्ट की ठ्रेट है तो बिशब C5 के रिप्लाई में बेस्ट ओप्शन है E3 E3 के बाद बिशब सेक्रिफाइस बिशब टेक्स E3 आप्टर बिशब टेक्स E3 नाइट टेक्स E3 इफ क्वीन टेक्स E3 देन सिम्पल ब्लैक विल विन दे गेम बाई नाइट से टो टुटल इवनी तो यहां पे E3 अगर फिर्थ मूं में F4 के बजाए यहां पे वाइट नाइट F3 से इस पोजिशन में अगर सपोर्ट करता है एफ फोर नहीं रिस्क लेना चाहता है तो नाइट F6 के बाद D6 यह बेश रिप्लाई है बिशब G5 वाइट ट्राइ करेगा क्विन पे अटेक बिशब E7 सिम्पल मूँ आप्टर बिशब टेक्स E7 और यहां नाइट E7 और काउंटर अटेक ओन दिस क्विन तो क्विन E4 फिर से वाइट के लिए एक ही ओप्शन अच्छा है जो आपके नाइट पे प्रेशर भी द बता रहे हैं तो यहां पर आपको खेलना है डी टेक्स E5 और यहां पर नाइट टेक्स E5 और यह नाइट टेक्स E5 और सिम्पल कासलिंग और यहां पर ब्लैक टोटली बेस्ट पोजिशन में है जापे नाइट भी डिवलोप है पुइन भी डिवलोप है रूप भी और सेंटर कंट्रोल भी हो जाएगा चैसलिंग भी हो जाएगा एक दम गेम पूरी सेफ हो जाएगी बिशब जी फाइल एक और ओप्शन है बिशब जी फाइल के बजाएगे शिक्स में इटेक्स दीशिक्स इटेक्स दीशिक्स में सिंपल बिशब इशिक्स काउंटर एटेक्क करना है आपको आप्टर क्विन डीवन बिशब डीशिक्स और ये ब्रिलियन पोजिशन है और यहाँ भी एक ट्रैप है दोस्तो एक्स ट्री ये बहुत ही ब्लंडर मोग है आप वीडियो पॉस करके मैं बताऊंगा नाइट एप्टू सैक्रिफाइस आप्टर किंग टेक्स एप्टू और विशब जी थ्री किंग टेक्स जी त्री ये ब्रिलियन ट्रैप है यहाँ पे आप दूसरा वेरिशन देखते हैं क्वीन डीफाई के बदले क्वीन डीफोर नाइट पे अटेक के एक कि पॉण से जैसे कि विशब को विशब से नाइट को सपोर्ट आता है पॉण टेक्स पॉण यहाँ पर आपको खेलना है विशब डी सिक्स अब आप सोचोगी कि सर यहां पे तू जी स्यावन अध्वेट में है लेकिन कोई प्रॉब्लेम नहीं है जी से अगर क्वीन ज तोटली ट्रैप्ट है जैसे अगर बिशाप पर क्विन टेक्स जैसे यह खेला तो यहां सिम्पल बिशाप E5 अब आप देख सकते हो कि क्विन टोटली ट्रैप्ट पोजिशन अगर यह क्विन G5 करता है तो यहां भी आप एक्सेंज होने के बाद पूरा रुक आपको फ्री में मिलता है यह भी एक जबज़श्ट ट्रैप है जी सेवन एलाउड आपको जी सेवन एलाउड करना है तो यहां रिप्लाई क्या होना चाहिए वाइट के लिए नाइट एफ्ट्री बेस्ट रिप्लाई डे कि एस्ट्री में काउंटर एटेक करना है नाइट से 6 से अब देखो ब्लैक का डेवलोप्मेंट कितना फास्ट हो रहा है बुड़ा प्रिष्ट में यही ब्लैक इसी गेम की जो खासियत है ब्लैक की यह बहुत मज़ा था एक पौन सेक्रिफाइस करके गेम पूरी खेलने में बहुत ही जवर्चस सबही मू आपको अटेकिंग मिलेंगे क्वीन टुनी एफोर नाइट से 6 के बाद क्वीन एफोर और शिंपल रूक़ एट। फिर से queen पर attack queen c2 और queen c2 के बाद knight b4 again attack तो यहाँ queen c3 और यहाँ आपको खिलना है knight d3 sacrifice of knight after queen d3 bishop b4 check और simple अगर यह bishop d2 करता है तो queen takes queen आपको free में मिल रही क्योंकि pawn pin है और अगर king move करता है तो knight add two just move है और फिर simple game win है क्योंकि आपको queen भी मिल गई है कि चलिए अब दूसरा variation देखते है ड4 बुड़ा पेश में बताऊंगा knight f6 c4 e5 d takes e5 knight g5 e6 काई लोग यह खिलते है e6 यहाँ पर simple bishop b4 bishop d2 और best option है queen f6 double attack on f2 and b2 after bishop takes b4 check bishop takes b4 simple अगर knight f3 करता है पहले तो यह यह जाए कि यहाँ पर mate की position भी है दोस्तों तो bishop b4 possible नहीं है तो white का बेस्ट option होगे यहाँ पर knight f3 और यहाँ पर simple queen takes b2 after bishop takes b4 और simple queen takes b4 check तो यह भी एक जब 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 पोजिशन है यहाँ पर हम देखते है कुछ option अब आपके पास एक और भी option है गुड़ा पेस्ट में knight g4 के बज़ा एक knight e4 वाला भी variation बताता है लेकिन मेरे इसाब से knight g4 वाला variation बहुत ही बढ़िया है knight e4 के बाद white खिलेगा a3 क्योंकि bishop को भी पोर पर आने से रोकने के लिए a3 के बाद यहाँ simple d6 after ed6 bishop takes d6 knight f3 और यहाँ पर knight sacrifice knight f2 after king takes f2 simple same as last trap bishop g3 check and after king takes or simple you will win the queen so knight e4 में कि यह trap है a3 के बज़ा queen c2 करें तो क्या करना है यहाँ पर जैसे कि या white ने पहले से queen c2 कर दिया तो queen c2 में आपको reply देना है bb4 check knight d2 और यहाँ पर d6 e takes d6 bishop f5 discovered ki threat so queen f4 check simple knight c6 develop your knight and support this bishop after a3 knight c5 counter attack अब queen के पास कोई best move नहीं है तो knight c5 में जैसे कि counter attack करता है dc7 तो simple queen e7 then queen will be trapped after queen d1 और simple knight d3 check तो यह भी एक जबज़स trap है लेकिन मेरे इसाब से knight g4 वाली game बहुत ही बढ़िया है तो आप knight g4 मैं आपको पहले कमांड करूंगा knight g4 वाली ही line खेले तो यह थी बुड़ा पेस की traps next वीडियो में और भी बहुत सारे traps बुड़ा पेस में बाकी हों मैं आपको बताऊंगा तो जल्द ही मिलेंगे नेक्स वीडियो में जैहें जैगुर्कार